सो हे गाइस, आज हम बात करने वाले हैं यूपी एनएचएम सत्रह हज़ार वैकेंसी के बारे में, उसके कट ऑफ के बारे में एंड उसका रिज़ल्ट कब आएगा उसके बारे में हम आज डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं कि यूपी एनएचएम का कट ऑफ कितना रहेगा और उसका रिज़ल्ट आने की कब तक संभावना जताई जा रही है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यूपी एनएचएम स्टाफ नर्स के एग्ज़ाम जो कि 18, 19 और 20 जनवरी को कंडक्ट किया गया था। एग्ज़ाम का जो पैटर्न था, जिस बच्चे ने भी प्रिपरेशन किया होगा या पढ़ाई करके जो भी गए होंगे उनके लिए ये एग्ज़ाम बहुत ही ज़्यादा टफ नहीं होगा। एग्ज़ाम बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा गया था एग्ज़ाम में। जैसा कि आप सभी को अपना आंसर की मिल गया है, उसके हिसाब से ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि लगभग जो कैंडिडेट हैं उनके मार्क्स जो हैं वो चालीस, पचास और साठ के बीच में हैं, तो फिर कट ऑफ भी ज़्यादा नहीं जाने वाला है। तो हम बात कर लेते हैं according to category wise cut off कितना रहने वाला है। अगर आप जनरल या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपके मिनिमम मार्क्स तैंतीस तो होना ही चाहिए। मीन्स हंड्रेड क्वेश्चन में से आपको तैंतीस मार्क्स तो होना ही चाहिए। आपको आंसर की मिल गया होगा। आप अगर तैंतीस मार्क्स ला दिए हैं तो आप मिनिमम जो मार्क्स हैं ना उसको पार कर चुके हैं। एंड अगर आप ओबीसी कैटेगरी से हैं तो आपके मिनिमम थर्टी मार्क्स होने चाहिए। मीन्स हंड्रेड में से थर्टी मार्क्स तो होने ही चाहिए। एंड अगर आप एससी, एसटी या पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपके मिनिमम चौबीस मार्क्स तो होने ही चाहिए। मीन्स आउट ऑफ हंड्रेड चौबीस तो आपको मिलना ही चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं कि मैक्सिमम कट ऑफ कितना हो जाने वाला है। जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपका जो कट ऑफ जाने वाला है पचास से साठ के बीच में जाने वाला है। एंड अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपकी जो कट ऑफ है वो पचास से पचपन के बीच में रहने वाली है। एंड अगर आप ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो फोर्टी एट से अगर फिफ्टी टू के बीच में जिसका मार्क्स है तो उनका सिलेक्शन होने के चांसेस हैं। एंड अगर आप एस सी, एस टी या पी डब्ल्यू डी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो अगर आपके फोर्टी टू से फिफ्टी के बीच में अगर मार्क्स हैं तो आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं। ये ऐसे भी हैं जिनका जो मार्क्स गया हो सेवेंटी, सेवेंटी फाइव तक गया है तो उनका तो सिलेक्शन श्योर ही है, लेकिन जो मैक्सिमम बच्चे हैं उनका जो मार्क्स गया है वो चालीस, पचास और साठ के बीच में है, तो कट ऑफ भी इन्हीं के बीच में ही बनने वाली है। तो इतना पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। और रही बात रिज़ल्ट की, तो इस मंथ में तो नहीं, लेकिन नेक्स्ट मंथ के सेकेंड या थर्ड वीक में आने की संभावना जताई जा रही है। तो आपको ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। बार बार यूट्यूब पे जाके वीडियो सर्च करने के, देखने का कोई मतलब नहीं है। रिज़ल्ट को जिस दिन आना होगा उस दिन आ जाएगा। आप अपना प्रिपरेशन करते रहो। So keep learning, keep achieving.